hello friends, हाजिर हूँ एक new korean drama की हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग ड्रामा है। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एपिसोड वन की शुरुआत में हम देखते हैं ड्रामे की मेन फीमेल लीड को, जो कि एक हाई स्कूल गर्ल है और स्कूल से वापस अपने घर आ रही होती है। उसके यूनिफॉर्म पे उसके नेम का बैज भी लगा होता है, जिससे हमें पता चलता है कि उसका नाम Choi Eun-seol है। वह खुशी-खुशी अपने घर तक आती है, पर जब वह घर में एंटर करती है तब वह अपने पेरेंट्स की डेड बॉडी देखती है और एक काले नकाबपोश को भी देखती है। वह नकाबपोश उसे देखकर उसे भी मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ता है, पर वह किसी तरह वहां से बच बचाकर भाग निकलती है। नकाबपोश उसका पीछा करता है, तभी भागते हुए उसे एक कार हिट कर देती है और उसका सॉलिड वाला एक्सीडेंट हो जाता है। ये सब वह नकाबपोश देख रहा होता है। उन दोनों के बीच हुई छीना झपटी में यून सियोल के यूनिफॉर्म पे लगा उसके नेम का बैच नकाबपोश के हाथ लग जाता है और फिर वह उसे लेकर वहां से चला जाता है। लोकल पुलिस की हेल्प से यून सियोल को हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है। नेक्स्ट सीन में हम ड्रामे की मेन लीड को देखते हैं, जिसका नाम मुगैक होता है, जो कि एक एक्वेरियम में जॉब करता है, जिसकी छोटी बहन का भी नाम Eun-seol होता है और वह भी एक स्कूल गर्ल ही होती है। वह उसे कॉल करके बता रही होती है कि उनके बस का एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया है। इस पर मुगैक पूछता है कि कहीं तुम्हें ज़्यादा चोट तो नहीं आई। इस पर उसकी बहन कहती है कि वह ठीक है, बस उसके फोरहेड पे एक छोटा सा कट लग गया है। वह बताती है कि वह एम्बुलेंस के साथ ही हॉस्पिटल जा रही है। मुगैक हॉस्पिटल उसे लेने जाता है। वह रिसेप्शनिस्ट से पूछकर उसके रूम की तरफ जाता है। तभी वह एक अनजान शख्स को रूम से निकलते हुए देखता है, जिसने डॉक्टर की एप्रन पहनी होती है और उसके हाथों और एप्रन पर ब्लड लगा होता है। मुगैक उसे टकराता है, पर ज़्यादा ध्यान दिए बिना वह अपने सिस्टर के रूम की तरफ चला जाता है। वहां जाकर वह अपनी सिस्टर की डेड बॉडी देखता है। उसकी सिस्टर का गला कटा हुआ होता है और बहुत ज़्यादा ब्लड पिलो और बिस्तर पर लगा हुआ होता है। ये सब देखकर मुगैक शॉक रह जाता है और अपनी बहन की डेड बॉडी को पकड़कर रोने लगता है। नेक्स्ट सीन में बीच पर एक बड़ी सी चट्टान के पास हमें एक कपल की डेड बॉडी दिखाई जाती है, जिसकी इन्वेस्टिगेशन पुलिस कर रही होती है। तभी वहां डिटेक्टिव जायप्यो आते हैं और कपल की डेड बॉडी के बारे में पूछते हैं। तब एक पुलिस ऑफिसर उन्हें बताता है कि इनकी मिसिंग रिपोर्ट सात दिन पहले दर्ज करवाई गई थी, जिससे इनकी फ़ोटो मैच करने पर पता चलता है कि यह मैरिड कपल हैं, इनकी एक बेटी भी है जिसका नाम Choi Eun-seol है और वह अभी कोमा में है। सात दिन पहले उसका एक कार एक्सीडेंट हो गया था। इनके घर पर और कोई नहीं है। ये सब सुनकर डिटेक्टिव जायोपियो इमोशनल हो जाते हैं। फिर पुलिस ऑफिसर को डेड बॉडी पर एक Barcode मिलता है। इस पर डिटेक्टिव जायोपियो कहते हैं कि सात डेज पहले यून सियोल का एक्सीडेंट हुआ और उसी दिन से उसके पेरेंट मिसिंग भी हुए। हो सकता है वह क्राइम सीन की विटनेस हो। नेक्स्ट सीन में हमें सिक्स मंथ के बाद का दिखाया जाता है, जहां हॉस्पिटल में Choi Eun-seol को होश आता है, पर उसकी एक आंख ग्रीन हो गई होती है, जिसे देखकर नर्स डर कर भाग जाती है। तभी वह अपने आसपास देखती है, उसे चारों तरफ छोटे छोटे क्रिस्टल और पार्टिकल्स दिखाई देते हैं। टेबल पर रखे फ्लावर से, विंडो से, एसी से, हर तरफ से ये सब देखकर वह बहुत डर जाती है, क्योंकि अब वो सुगंध को बस सूंघ ही नहीं बल्कि देख भी सकती थी। तभी वहाँ डॉक्टर्स और डिटेक्टिव जायोपियो आते हैं और उसे संभालने की कोशिश करते हैं। डिटेक्टिव जायोपियो उसकी आंखों को देखते हैं और हैरान रह जाते हैं। होश में आने के बाद Choi Eun-seol को अपनी पिछली ज़िंदगी के बारे में कुछ भी याद नहीं होता। नेक्स्ट सीन में डिटेक्टिव जायोपियो यून सियोल को एज ए फादर हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करवा कर घर ले जाने आए होते हैं। वह उसे अपने गले लगाते हैं, पर यून सियोल को उनसे अपनापन महसूस नहीं हो रहा होता। वह उसे चोरिम के नाम से बुलाते हैं और एज ए डॉटर बहुत प्यार से ट्रीट करते हैं। वह उसे उसकी आइज़ के लिए एक लेंस भी देते हैं, जिससे उसकी दोनों आइज़ एक जैसी दिखाई दे। नेक्स्ट सीन में हमें यून सियोल मतलब कि चोरिम को दिखाया जाता है। वह अपना आई लेंस लगाकर स्कूल जा रही होती है। तभी डिटेक्टिव जायोपियो उसे अपना ख्याल रखने और केयरफुल रहने के लिए समझाते हैं, मगर वह उनकी बात मजाक में टाल देती है। नेक्स्ट सीन में वो एक स्वीट शॉप पर होती है, जहां वह सारी मिठाइयों, केक और पेस्ट्रीज की स्मेल को अपनी आंखों से देख रही होती है। तभी वहां एक लेडी आती है जिसका वॉलेट जो कि रेड कलर का होता है वह उसी शॉप पे छूट गया होता है। लेडी शॉपकीपर से उसे ढूंढने के लिए कहती है, पर शॉपकीपर बहाने बना रहा होता है। पर तभी चोरिम उस लेडी की स्मेल को रिकॉग्नाइज करती है, फिर शॉप में देखती है तो शॉपकीपर की हैट के नीचे से भी वह उसी तरह की स्मेल को देखती है। वह जान जाती है कि शॉपकीपर ने जानबूझकर उसका वॉलेट छुपा रखा है। इतने में वह शॉपकीपर उस लेडी को वहां से जाने के लिए कहता है। तभी चोरिम उस शॉपकीपर को इशारों इशारों में उस वॉलेट को देने के लिए कहती है। वह उसे पुलिस की धमकी भी देती है। मजबूर होकर शॉपकीपर को वॉलेट उस लेडी को वापस बुलाकर देना पड़ता है। इसी के साथ यह पार्ट एंड हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.